नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों, यूपीपीएससी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने ro/ARO भर्ती, एक बड़ी भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया है। और भैया इस बम्पर पदों की भर्ती का धमाका जो है वो हो चुका है। और आपको बता दूं, ro/ARO बनने का इससे बढ़िया मौका आपको जिंदगी में मिलने वाला नहीं है। तो भैया देख लेते हैं पूरा विज्ञापन इसका क्या है। दोस्तों पूरी बात करने वाले हैं कि भैया पदों की संख्या कितनी है, इसमें उम्र कितनी चाहिए और भैया कब से आप आवेदन कर सकते हैं। देखिए भैया, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा 2023, ये है आपके सामने एक शॉर्ट विज्ञापन, ठीक है। और इसका जो विस्तृत विज्ञापन है वो आपको कल देखने को मिल जाएगा। तो भैया देखिए यहां लिखा है जो इसका पूरा विज्ञापन है वो 9 अक्टूबर 2023 यानी कि कल आपको वेबसाइट के माध्यम से देखने को मिल जाएगा। अब देखिए भैया, इसमें पहला पॉइंट है कि जिसको भी ro/ARO भर्ती के लिए आवेदन करना है उसको सबसे पहले ओटीआर नंबर प्राप्त करना जरूरी है। बिना ओटीआर नंबर के आप इसका आवेदन नहीं कर पाएंगे और ये बात आपको मैं बहुत पहले से बोलता हुआ आ रहा हूं, ठीक है। ओटीआर मतलब वन टाइम रजिस्ट्रेशन। दोस्तों आगे देख लेते हैं रिक्तियों की संख्या। भैया इसमें जो पदों की संख्या है ना 411 है, जो उम्मीद से बहुत ज़्यादा है। और उम्मीद यही थी कि 250 से 300 पद इसमें ro/ARO का विज्ञापन में आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन भैया पदों की संख्या है 411। और सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि भैया प्री परीक्षा का परिणाम आते आते इसमें पदों की संख्या 600 तक भी पहुंच सकती है, ठीक है। ये बात मेरी याद रखना बिल्कुल, और इस बात को नोट कर लेना कि पदों की संख्या इसमें बढ़ेगी, कम से कम 150 से 200 पद इसमें और बढ़ेंगे जब तक इसका प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम जारी होगा तब तक, ठीक है। और देखिए यहाँ बात साफ-साफ लिखी भी है कि इसमें पदों की संख्या स्थिति के अनुसार घट बढ़ सकती है। देखिए जहाँ तक मेरी जानकारी है कि घटने का सवाल पैदा नहीं होता। लोक सेवा आयोग के जितने विज्ञापन आते हैं यहाँ पदों की संख्या घटती नहीं है, केवल बढ़ती है। इसलिए भैया इतनी बड़ी भर्ती का विज्ञापन आपको देखने को मिला है तो इस मौके को बिल्कुल भी हाथ से जाने नहीं देना है, ठीक है। दोस्तों बात कर लेते हैं उम्र की। तो उम्र भैया न्यूनतम 21 साल है और अधिकतम 40 साल है, यानी कि 2 जुलाई दो उन्नीस सौ तिरासी से और 1 जुलाई 2002 के बीच में जिसका डेट ऑफ बर्थ है वो इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकता है।
ठीक है दोस्तों, तो उम्र तो भैया 21 से 40 रहती है उत्तर प्रदेश की सभी भर्तियों में। ठीक है दोस्तों, और भैया यहाँ लिखा है वन टाइम रजिस्ट्रेशन यानी कि ओटीआर आधारित ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने तिथि है आपकी 9 अक्टूबर, यानी कि कल से 9 तारीख से आप जो है इस भर्ती का आवेदन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये है एक शॉर्ट विज्ञापन और आपको इसका पूरा विज्ञापन कल देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आपसे मेरा केवल इतना कहना है कि इतने बड़े पदों पर भर्ती का विज्ञापन आपको आने वाले टाइम में शायद ही कभी देखने को मिले, इसलिए राजपत्रित अधिकारी बनने का इससे बढ़िया मौका आपको नहीं मिलेगा। अभी से बिल्कुल जी जान से लग जाइए। पद 411 हैं और इसमें कम से कम 150 प्लस पद और बढ़ेंगे। ठीक है, क्योंकि इस एग्जाम को पास करने के लिए काफ़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी और जो मेहनत अभी से करेगा वही इस एग्जाम का तोड़ निकाल सकता है। ठीक है, तो आपका सपना अगर ro/aro बनने का है तो बिल्कुल जी जान से इस एग्जाम की तैयारी में लग जाइए। और अगर आप चाहते हो कि इस एग्ज़ाम की तैयारी के लिए कौन-कौन सी बुक चाहिए सर आप बताओ, तो मैं आपको इसके लिए एक अलग से वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना और आपको बता दूंगा फिर मैं वीडियो लाके कि इस एग्ज़ाम के लिए आपको कौन-कौन सी बुक किस सब्जेक्ट की लेनी है। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आज का वीडियो। और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।